हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी सूजी के Crispy fingers, जिसे आप शाम के टाइम snacks के रूप में खा सकते हैं, किसी भी पार्टी में स्टार्टिंग के रूप में सर्व कर सकते हैं। सबको बहुत पसंद आएंगे। तो देर किस बात की, आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक पैन में सबसे पहले एक कप पानी और इस एक कप पानी में हम आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। आधा चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच रिफाइंड ऐड करेंगे, थोड़ी सी हरी धनिया। अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें एक कप सूजी ऐड करेंगे और ध्यान रहे, सूजी ऐड करने से पहले फ्लेम को लो कर लेंगे। सूजी को इस पानी में अच्छे से मिक्स करेंगे। तो लो फ्लेम पे चलाते हुए मैंने सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इस मिश्रण को एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और पाँच मिनट ठंडा होने देंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं, मिश्रण हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम इनको हाथों से मैश करते हुए एक डो तैयार कर लेंगे। हाथों से मैश करने से सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। तो ये देखिए, हमारा डो तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें से एक छोटा सा पार्ट ले लेंगे अपने हाथों में और इस तरह से हाथों को घुमाते हुए फिंगर का शेप दे देंगे। इस तरह से आप चाहें तो इसे चॉपिंग बोर्ड पे भी बना सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे फिंगर्स तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। पैन में रिफाइंड डालेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके फिंगर्स को डाल देंगे। एक बार में जितने फिंगर्स अच्छे से आ जाएंगे हम उतने ही डालेंगे। तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। थोड़ी देर बाद इसे पलट देंगे। तो ये देखिए, ये हल्के से ब्राउन होने शुरू हो गए हैं। ऑयल का टेम्परेचर हाई ही रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप मीडियम टू हाई रख सकते हैं, लेकिन आप इसे लो फ्लेम पे बिल्कुल नहीं रख सकते हैं। अगर आप लो फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे तो फिंगर्स ख़राब हो जाएंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे बिल्कुल क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है, गोल्डन ब्राउन कलर आने तक, और ये बनकर बिल्कुल रेडी है। इसे निकाल लेंगे और बाकी बचे हुए फिंगर्स को भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए, ऑयल बहुत गर्म है और मैंने फिर से इसमें फिंगर्स डाल दिया है। इसे भी हम उसी तरह फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, ये भी गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो गए हैं। इन्हें भी निकाल लेंगे और आइए सर्व करते हैं। इसे आप नाश्ते में रख सकते हैं, चाय के साथ भी snacks के तरह सर्व कर सकते हैं, किसी गेस्ट के सामने भी सर्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ टोमेटो केचप के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। बहुत ही इजी और Tasty है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर करें और चैनल में नए हो तो प्लीज़ आपके अपने चैनल Sneha's tasty recipes को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नई recipe के साथ। Thank you.